नमस्कार, आप देख रहे हैं City Web न्यूज। मैं प्रीति चंद्रा एक बार फिर हाजिर हूँ देश प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर से, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें।
देश में आज फिर बढ़े कोरोना के नए मामले, पिछले 24 घंटे में सामने आए चौदह नए मरीज। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग के जंगल में आतंकी ठिकाने का भांडाफोड़, सुरक्षा बलों ने भारी मात्रा में बरामद किए हथियार। टेक ऑफ के बाद फेल हुआ यूनाइटेड बोइंग 777 का इंजन, सभी यात्री और क्रू सदस्य सुरक्षित। भारत चीन के बीच चली 16 घंटे लंबी बातचीत, डेपसोंग गोगरा हॉट स्प्रिंग से सेनाएं हटाने पर हुई चर्चा। किसान आंदोलन के आगे की रणनीति तय करने के लिए शनिवार को कुंडली बॉर्डर पर पंजाब के बत्तीस संगठनों की बैठक हुई। अब रविवार यानी कि आज को संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी, जिसके बाद आंदोलन के आगे की रणनीति का ऐलान होगा। इधर दिल्ली की सीमाओं पर किसानों का धरना लगातार जारी है। राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। कोरोना महामारी के दौरान ये राष्ट्रीय पदाधिकारियों की पहली बैठक होगी, जिसमें नेताओं की शारीरिक उपस्थिति होगी। कोलकाता पुलिस ने कहा, पामेला को मादक पदार्थ की लत, पिता के बयान का दिया हवाला। ड्रग्स मामले में गिरफ्तार भाजपा की युवा शाखा की नेता पामेला गोस्वामी के पिता ने कोलकाता पुलिस को बताया था कि उनकी बेटी को मादक पदार्थ की लत अपने एक मित्र के कारण लगी और वे चाहते हैं कि उस पर निगरानी रखी जाए। शिमला से दिखेगा अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन, 400 किलोमीटर ऊपर अंतरिक्ष से मूली उगा रहे हैं वैज्ञानिक। हाईवे पर दो दिन तक शव को कुचलती रही गाड़ियां, एमपी के रीवा में दर्दनाक हादसा। गुजरात निकाय चुनाव के लिए वोटिंग जारी, अहमदाबाद में शाह ने किया मतदान। अमेरिका के डेढ़ करोड़ लोगों के घरों में पानी नहीं पहुंचा, कई बर्फ उबाल कर पी रहे हैं। लखनऊ शराब की दुकान पर विवाद में चली गोली, अंडा रोल खाने आए युवक की मौत। थ्री इडियट्स वाले फुनसुक वांगडू का नया आविष्कार, माइनस तापमान में भी भारतीय सैनिकों पर नहीं पड़ेगी सर्दी की मार। उत्तराखंड के चमोली में तपोवन में रेस्क्यू जारी, मिले पांच और शव।
आज का बुलेटिन आपको कैसा लगा, अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।